बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी को पसंद आने वाला डोसा बहुत ही हेल्दी होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगता है। इस तरीके से घर पर बनाएंगे तो इसे आप बार बार ट्राई करेंगे। इसे बनाने के लिए कौन कौन सी चीज़ें और कौन कौन सी ट्रिक जो होती है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक कप चना की दाल और एक कप उड़द की दाल ली गई है। उसके बाद मूंग की दाल भी एक कप इसमें ऐड कर दी गई है। थोड़ा सा इसमें हम लोग मेथी दाना ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें एक कप हम लोग चावल ऐड कर लेंगे। चावल आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, देसी या पुलाव वाला। इसके बाद इसमें हम लोग पानी ऐड करके इसे अच्छी तरीके से पहले साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद हम लोग पानी में भिगो कर रख देंगे लगभग तीन से चार घंटे के लिए। तीन से चार घंटे के बाद ये हमारा फूल जाएगा। ये देखिए दाल और चावल हमारी फूल चुकी है। अब इसे हम लोग मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका हम लोग पेस्ट रेडी करेंगे। तो इसे मिक्सी के जार में डाल दिया गया है। आप इसे सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से पीस जाएगा। अब इसमें जो है अदरक डाल दी गई है लगभग दो तीन टुकड़े। उसके बाद हम लोग स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे और नमक डालने के बाद इसमें हम लोग कलर के लिए हल्दी ऐड कर देंगे और हल्दी डालने के बाद पानी ऐड कर देंगे जितने में ये हमारा पेस्ट रेडी हो जाए। ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे, जितना मिक्सी के जार में हमारा ये पिस जाए उतना ही पानी इसमें ऐड कर देंगे। डोसे का बैटर हमारा रेडी हो जाएगा और इसे हम लोग इसी तरीके से हम लोग पीस लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालेंगे और मिक्सी के जार में ये देखिए पीस चुका है। अब ये बैटर हमारा रेडी हो चुका है। इसमें पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आपको लग रहा है तो इसमें आप पानी ऐड कर सकते हैं। वैसे बैटर जो है थोड़ा सा मोटा ही होता है और इसका डोसा जो है ये Adai dosa होता है दोस्तों। ढेर सारी दालें इसमें पड़ी होती हैं, बहुत ही हेल्दी होता है और घर पर एक बार ट्राई करेंगे तो इसे आप बार बार बनाएंगे। थोड़ा सा मोटा ही होता है और बहुत ही आसान विधि से बन जाता है। तवा लिया गया है। तवा जब हमारा गर्म हो जाएगा तो इसे अच्छे तरीके से हम लोग साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद इसमें हम लोग आयल लगा देंगे ताकि आसानी से डोसा हमारा इसमें चिपके ना और बन जाए।
मीडियम फ्लेम पर हम लोग डोसा बनाएंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखेंगे। और दो चम्मच इसमें बैटर डाल दिया गया है और चारों तरफ फैला दिया गया है। और फैलाने के बाद थोड़ा सा दोस्तों ये मोटा ही रहेगा, ज़्यादा पतला नहीं रहता है क्योंकि इसमें दालें पड़ी होती हैं। तो इसे हम लोग हल्का सा मोटा ही बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है। और लगभग तीस से चालीस सेकंड के बाद इसके ऊपर हल्का सा ऑयल डाल देंगे जिससे ऊपर भी हमारा पक जाएगा। और इसके ऊपर हरा मिर्चा डाल दिया जा रहा है, हरा मिर्च तीखा करने के लिए। थोड़ा सा प्याज डाल दी जा रही है बारीक कटी हुई। प्याज के बाद इसमें हरा धनिया भी ऐड कर दिया गया है। अगर और भी टेस्टी अगर आप इसे बनाना चाहते हैं हल्का से इसके ऊपर पनीर क्रश कर सकते हैं, जिसे देखने और खाने दोनों में अच्छा लगेगा। एक तरफ ये हमारा पक रहा है, मीडियम फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखनी है वरना नीचे से हमारा पकड़ लेगा। आयल लगा हुआ है तो बहुत ही आसान विधि से ये हमारा निकल जाएगा। चारों तरफ से अच्छी तरीके से इसे जब ये आपको छोड़ने लगे, इसका मतलब ये देखिए इसे हम लोग पलट देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसे हम लोग बाहर निकाल लेंगे। ये हमारा खाने के लिए रेडी हो चुका है। इसके साथ हम लोग सांभर खाएंगे। होटल वाले तरीके से इसे बनाया गया है, इसकी वीडियो में डाल चुका हूँ। इसके साथ अगर आप सांभर बनाएंगे तो इसका टेस्ट आपका दस गुना बढ़ जाएगा।
आपका Adai dosa रेडी है और साथ ही साथ सांभर भी बना लें, इसकी वीडियो मैं डाल चुका हूँ। और इसी तरीके से मैं ढेर सारी आपके लिए नई नई वीडियो लाने वाला हूँ। आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं इसी तरीके से ढेर सारी नई नई वीडियो लाता रहूँगा। तो आप तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। मिलते हैं इसी तरीके से एक नई वीडियो के साथ।